हेलो फ्रेंड्स बिट्टू और जीतू चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज आप जो फ्लाइट देख रहे हैं ये इंडिगो का फ्लाइट है दोस्तों और मैं बैंगलोड से नागपूर जाओंगी और नागपूर से नासिक जाओंगी दोस्तों तो वेरप्लेन में बैठने की अलगी बात होती है, हम सुकून से चले जाते हैं और कम समय में पहुँच जाते हैं, आप देख सकते हैं, यह रात का नजारा है, जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है, एरपोर्ट में बहुत ही जादा लाइट की से विधा होती हैं, दोस्तों, तो बहुत ही अच्छा फील होता है जब हम फ्लाइट में सफर करते हैं और हमें हमें खिर्की वाली सीट मिल जाती है तो और भी ज्यादा सफर का मज़ा आ जाता है दोस्तों तो खिर्की वाली मुझे सीट मिली है और मैं सब पीक आप के सामने खीच रही हूं और दिखा रही हूं तो आप लोग भी बहुत इंज्वाइ कीजिए और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों और विट्टु और जीतु चैनल को टॉप पर पहुचाईए दोस्तों दोस्तों एरोप्लेइन पर फ्लेश लाइट होने के कारण वीडियो पर भी आ रहा है लाइट और आप देख सकते हैं यह कितनी बड़ी जहाज है और लोग बहुत रहते हैं दोस्तों बहुत भीड रहता है और बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों अगर आप बैंगलोर का एरपोर्ट देगेंगे तो आप बिल्कुल स्वर्ग की तरह दोस्तों लगता है बैंगलोर का एरपोर्ट और बहुत ही दूरी में है दोस्तों और सरसजावट बहुत ही अच्छा किया हुआ है और बहुत इंटरनेशनल फ्लाइट भी वहां से जाती है दोस्तों तो बहुत ही बहुत ही सुकून का पल मिलता है दोस्तों आप देख सकते हैं अब हमारी फ्लाइट उपर की तरफ जा रही है दोस्तों और बहुत ही सुन्दर नजारा देख दोस्तों दूरी से सही हमारी बस चलती जा रही है और मैं आपको जहाज दिखा रही हैं दोस्तों अभी हम बस में एयरपोर्ट बस में आ और आप जहाज देख सकते हैं कि कि इस संदर लग रहे हैं दोशते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है सभी तरह के जहाज हमें देखने को मिलते हैं और हम इंजॉय करते हैं सबसे बड़ी बात है कि हम उसको इंजॉय करते हैं दोस्तो एयरपोर्ट बस में भी बैठना बहुत अच्छा लगा मुझे और बहुत ही अच्छी तरह से यह सुभी का समय है दोस्तो आप देख सकते हैं सुभी का समय है और हम एयरपोर्ट पर आ चुके हैं अपनी फ्लाइट लेने के लिए और बहुत ही सुकून से हम लोग एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाते हैं दोस्तों और बहुत ही वहां के जो स्टाफ होते हैं वो बहुत ही हम लोगों को कॉपरेट भी करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है और आप देख सकते हैं कितनी जहाजे एक साथ खड़ी इसमें बैठते हुए हैं और आप देख सकते हैं वения कि ते और हम अगरें देख सकते हैं दोस्तों तो आप देख सकते हैं कितनी सारी चीजों की जुरत पड़ती है एक जहाज को उड़ाने में और ये देखिए बड़ी सी जहाज जो की बहुत ही सुन्दर लग रही है दोस्तों तो एयरपोर्ट करना जारा बहुत ही आनंद में ही रहता है और यहाँ चलिए दोस्तो मिलते हैं अगले व्लाग में तब तक के लिए वाई वाई दोस्तों और बिट्टू जी तू चैनल को चुरूर सपोर्ट कीज़ें